हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप JKPSC JK combined competitive examination के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, यानी कि कैसे आप JKAS के फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, ये जो एडिटिंग विंडो है वो आज से ओपन हो चुकी है और इसकी जो लास्ट डेट है वो फर्स्ट ऑफ जून है, यानी कि 30 तारीख से लेकर 1 तारीख तक आप ये जो एडिट विंडो है वहां से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, यानी कि दोबारा से रीसबमिट कर सकते हैं। तो क्या इसका प्रोसेस रहता है, कैसे आप कर सकते हैं एडिट, वो पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी के साथ साथ अगर अभी तक आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर दो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको JKPSC की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर देना होगा, jkpsc.nic.in, जहां से आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया था। लास्ट में आपको यहां पे लॉगिन शो होगा, लॉगिन इफ ऑलरेडी रजिस्टर्ड, ऊपर भी लॉगिन का ऑप्शन है, कहीं पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपको करना क्या होगा, अपनी आईडी और पासवर्ड, यूजर आईडी यानी कि आईडी और पासवर्ड और वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद लॉगिन कर देना होगा अपनी आईडी को। आईडी लॉगिन करने के बाद इस तरह से आपकी पर्सनल डिटेल्स आपको शो होगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा अपडेट फॉर्म, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है। मैं आपको बता दूं JKPSC का कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। तो हम अभी बात कर रहे हैं जेके कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और प्रीलिम पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर अपना फिल करना होगा। जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट निकाला होगा उसमें एप्लीकेशन नंबर भी मेंशन होता है। अगर आपको एप्लीकेशन नंबर नहीं पता तो आपको सिंपली यहाँ पे सबमिटेड एप्लीकेशन दिख रहा होगा, आपको सिंपली सबसे पहले इस पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रीलिम पे क्लिक कर दें। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन नंबर आपको शो होगा। तो यहाँ पे जैसे कि ये एप्लीकेशन नंबर है जो मैंने हाइड रखा हुआ है, तो आपको सिंपली इसको यहाँ से कॉपी कर देना होगा। नेक्स्ट आपको अपडेट फॉर्म पे जाना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अपना सेलेक्ट डिपार्टमेंट प्रीलिम पे क्लिक कर दें और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर को पेस्ट कर दें। एप्लीकेशन नंबर पेस्ट करने के बाद आपको सिंपली सर्च पे क्लिक कर देना होगा। सर्च पे क्लिक करने के बाद इस तरह से पेज न्यू विंडो आपकी स्क्रीन के ऊपर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको फिर से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ध्यान से फिल कर देना होगा, क्योंकि इसके बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म एडिट नहीं होगा। तो ये आपके पास लास्ट चांस होता है और ये चांस आपको फर्स्ट जून तक मिला है, यानी कि 30, 31, फर्स्ट जून, ये 3 दिन है आपके पास। आप इन 3 दिनों में अपने एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। अगर आपकी कोई मिस्टेक हुई है, अगर मिस्टेक नहीं हुई तो आप इस वीडियो को इग्नोर कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आप कोई भी अगर मिस्टेक है तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को देख लें, तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप JKPSC preliminary application form यानी कि JKAS के फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। इस वीडियो को रिलेटेड कोई भी क्वेरी आती है तो comment बॉक्स में लिखें, जहाँ मेरे Twitter हैंडल या Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। Thanks for watching this video.